उठो क्या फिर से लेट हो गए हैं कभी कभी हम सभी चाहते हैं कि हमें कभी सुबह के संगर से नहीं जूजना पड़े लेकिन कभी आप बिस्तर पर ही नहीं गई हूँ तो क्या होगा क्या होगा अगर आपको पता चले कि खुद को हमेशा कैसे जगाए रखना है आपके किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए किसी भी तारिक के लिए तैयार होना पड़ता है यह आपने दिन का आनल लेने के लिए आपको कितनी बार सिर्फ कुछ घंटों की आवज सकता होती है जिद आप डेली लाइफ से नीन को निकाल देते हैं तो आपके पास 24 घंटे में वह सब कुछ करने के लिए होंगे जिनके लिए आपके पास कभी समय ही नहीं था जैसे कुछ इससे रिलेटेड टू फैक्ट भी हैं जैसे कि फैक नमर वन सन 1964 में एक अमेर की चातर ने बिना किसी उत्तेजिक पदार से चागने का रिकॉर्ड बनाया है वह 11 दिनों तक नहीं सोया फैक्ट नमर टू धिये गौक नाम की एक विक्ति ने 45 साल बिना सोय जाने का दावा किया हला कि उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें अपनी अनिंद्रा के कारड़ पानी के बिना एक पौदे की तरह लगने लगा नौक ने अपनी इस्थिती को ठीक करने के लिए कई प्रयास किये उन्हें ने गोलियां भीली नींद की और अन उपचारों का उप्योक भी किया लेकिन कहा कि कुछ भी काम नहीं करता है फैक्ट नमर थ्री Man Who Never Sleep की नाम से जाने वाले एक अमेरिकन व्यक्ते अल हैरपिन ने अपने जीवन काल में कभी नहीं सोने का दावा किया हैरपिन भी कथिक तोर पर 64 साल तक जीवित रहे बैसे नौक, हैरपिन और अनसर्मवित लोग वास्तम में नीन की इस्तिति में गलत होने का मामला हो सकते हैं या जो लोग खुद को जागे रहने का विश्वास करते हैं जगवे वास्तम में सो रहे होते हैं फिर भी आप सोच सकते हैं कि नीन नहीं आने से आपका जीवन कितना बेतर होगा आपके पास काम करने के लिए अधिक समय होगा इसका मदला हो कि आपको कभी भी बिना नीन के अच्छे काड़ के विस्तर में पढ़ा रहका समय बर्वाद नहीं करना पड़ेगा आस्तन बेक्ते अपने जीवन का एक त्याई हिस्सा विस्तर में लेटने में चला जाता है और हमारा मूलवाद समय बर्वादी के तरह लगता है लेकिन ऐसा ही आपके सरीर के लिए नहीं है हापने सरीर से सुरू करते हैं जब आप सोते हैं तो आपका सरीर हार्मोन को जनरेट करता है और टिसूस की मरम्मत करता है जो परानी कोसकाओं को नई कोसकाओं में बदलता है यदि आपने उस दिन काम किया है तो आपकी मास्पेशियों को बढ़ने और बसा को जलने देने के लिए एक अच्छी नीन की आवस्कता होती है तो क्या होगा अगर आप सोते नहीं है यह तरीका सिर्फ टोपा माइन तक जारी रहेगा आप खुस और उजा से भरा महसूस करेंगे लेकिन आप उस सारी खुसी से मूर्ख मत बनो यह लम्मे समय तक चलने वाला नहीं है 24 घंटे के निसान तक पहुशने के तुरंत बाद आपकी सारी प्रतगरियां धीमी हो जाएगी आपका मस्तिस्त के यह भूलने लगया कि आप क्या कर रहे थे आया देखते हैं और क्या क्या होगा आपके निर्ले लेने की छमता प्रवावित होगी या दास भी कमजूर होगी और आपके हाँ आखों से नीचे नहीं जाएंगी आप अधिक भावुक नजराएंगी आपकी इंद्रियां खराफ होने लगेंगी और आपका ध्यान भी असल में आपके इस तरह से महसूस करेंगे जैसे कि आप नसे में हो लेकिन सरावी नहीं और आपकी आँके लाल हो सकती हैं और फिर और बुरी खरवे आएंगी जैसे कि चेहरे पर जुरियां अधिक दिखाई देने लगेंगी याद रखें कि हमने कहा है कि आपके मस्तिस्ट के कार करने के लिए उर्जा देने के लिए आपको परियाप्त गुलुकोज की कमी होगी फिसे आप इसे अपने सरीर के प्रोटिन द्वारा अमीनो एसेट से प्राप कर लेंगे इसलिए आप उन सभी मास्पेशियों को अरुलवदा कह दें जिने आपने बनाने के लिए कड़ी मेहनत की थी लगवाद दू हपतों के बाद आगी प्रत्रिक्षा प्रणारी कम्जूर होगी आप सामान एक्ट्लू से भी मर सकते हैं या फिर आकरी नींद के तीन हपतों बाद आपको दिल का दोरा पर सकता है बैसे मेरे इसाब से देखा जाए तो सरीर को प्रयाप नींद देना जरूरी है जिससे जब भी हम सुबह उठें तो अपने आपको फ्रेस मैसूस करें अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सस्कारब जरू करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके और मैं आपके लिए ऐसी सैंस से जुड़ी होई अमेजिन फैक्ट्स को लाता रहूँ दिस इस इन दा फैक्ट